सब्सक्राइब कर दो हमारा यूट्यूब चैनल GPAdvice और दबा दो इस बेल आइकन को लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए।
हेलो दोस्तों, आज सभी का हमारे और आपके अपने यूट्यूब चैनल में बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, कुछ जो मिनिस्टर है जो एजुकेशन डिपार्टमेंट संभालते हैं या फिर जो एक्स मतलब पहले एजुकेशन डिपार्टमेंट वगैरह संभालते थे, उन मिनिस्टर ने एडवाइस करी गवर्नमेंट को कि जिन बच्चों को बोर्ड एग्जाम देने हैं उनको पहले वैक्सीनेट करवा दिया जाए, मतलब उनको वैक्सीन वगैरह पहले लगवाई जाए, ये उनका कहना है। और साथ में उन्होंने ये भी बोला है कि जो टीचर्स पार्टिसिपेट करने वाले बोर्ड एग्जाम के अंदर या फिर जो एग्जाम कंट्रोलर है जो बोर्ड एग्जाम वगैरह अटेंड करने जाएगी, उन सभी को पहले वैक्सीनेट का प्रोसेस प्रोवाइड करना चाहिए। ये कुछ मिनिस्टर ने एडवाइस करी, जो हेल्थ मिनिस्ट्री है और जो सीबीएसई बोर्ड है और जो एजुकेशन मिनिस्टर इंडिया के, उनको ये एडवाइस दी। ये इसलिए उन्होंने एडवाइस करी, अभी थोड़ी देर पहले ही उन्होंने ट्वीट करके ये एडवाइस करी है। और उन्होंने ये एडवाइस इसलिए दी क्योंकि उनका मानना है कि बच्चों को रिस्क है और अगर आप वैक्सीन बच्चों को पहले लगवा देते हो तो कहीं ना कहीं बच्चों का रिस्क कम हो जाता है। तो मैं देखो, ज़्यादा मेरे को नॉलेज नहीं है वैक्सीन के बारे में, लेकिन मैं आप सभी को इतनी एडवाइस करूंगा कि जो वैक्सीन आई है ये मेरे को जितना पता है बायोटेक, जो हिंदुस्तान बायोटेक है, सॉरी जो भारत बायोटेक जिन्होंने ये वैक्सीन को बनाया है, उनका मानना है कि 18 साल से बड़ों के लिए ही वैक्सीन है, छोटे बच्चों के लिए वैक्सीन नहीं है। तो कहीं ना कहीं ये जो अभी थोड़ी देर पहले ट्वीट किया है ये गलत ट्वीट है। ये बात उनकी सही है मिनिस्टर की कि जो टीचर्स वगैरह पार्टिसिपेट करेंगे इस एग्ज़ाम के अंदर या फिर बोर्ड एग्ज़ाम के अंदर जो एग्ज़ाम कंट्रोलर हो गए उनको वैक्सीन लगवाओ, उनकी बात सही है। लेकिन जो बच्चे हैं उनको भी वैक्सीन लगाने की परमिशन डॉक्टर्स ने भी नहीं दी, तो ये बात कहीं ना कहीं रिलेट नहीं करती। तो अभी थोड़ी देर पहले अपडेट आया था, कुछ मिनिस्टर ने डिमांड किया कि सीबीएसई बोर्ड एग्जाम के जो बच्चे हैं और जो टीचर्स हैं जो एग्जाम में पार्टिसिपेट करने वाले लोग हैं उन सभी को पहले वैक्सीनेट किया जाए। ये अभी थोड़ी देर पहले एक बड़े मिनिस्टर ने ट्वीट करके डिमांड करी। तो आपको ये न्यूज़ सही लगी है गलत लगी, मतलब ये डिसीजन सही लगा है गलत लगा, जो उन्होंने डिमांड करी डिसीजन सही लगा है गलत लगा, जरूर कमेंट करके बताना। और अगर आपको अपडेट अच्छा लगा है जरूर शेयर करना। जैसे ही कोई छोटा बड़ा अपडेट आएगा आप सभी के लिए तो मैं आपको वीडियो बना के बता दूंगा। तो दोस्तों वीडियो में इतना ही, अपने फिर नेक्स्ट वीडियो में, सबसे घर पर रहो, सेफ रहो।